भारतीय क्रिकेट टीम और न्यूजीलैंड के खिलाफ होने वाले WTC FINAL के लिए सुनील गावस्कर ने अपनी PLAYING XI चुनी है। गावस्कर ने अपनी इस टीम में तेज गेंदबाज मोहम्मद SIRAJ और स्टार बल्लेबाज हनुमा VIHARI को शामिल नहीं किया है। इतना ही नहीं, उन्होंने विकेटकीपर के तौर पर रिद्धिमान SAHA को भी दरकिनार करते हुए ऋषभ पंत को तरजीह दी है। गावस्कर ने अपनी इस टीम में रविचंद्रन अश्विन, रविंद्र जडेजा को चुना है। इसके अलावा इस लिटिल मास्टर ने तेज गेंदबाजी आक्रमण में मोहम्मद शमी, ईशांत शर्मा और जसप्रीत बुमराह को जगह दी है। सुनील गावस्कर की टीम पर नजर डालें तो रोहित शर्मा और शुभमन गिल को ओपनिंग का जिम्मा मिला है। इसके अलावा चेतेश्वर पुजारा, विराट कोहली और अजिंक्य रहाणे मिडल ऑर्डर को स्ट्रांग बनाएंगे। ऋषभ पंत, आर अश्विन, रविंद्र जडेजा, ईशांत शर्मा, मोहम्मद शमी और जसप्रीत बुमराह को भी सुनील गावस्कर ने अपनी इस टीम में जगह दी है। सुनील गावस्कर ने इसको लेकर कहा कि ये लड़ाई कप्तान की नहीं बल्कि गेंदबाजी और बल्लेबाजी के बीच होगी। कप्तान का प्रदर्शन बेहतर होगा तो बाकी चीजें भी बेहतर होती जाती हैं। न्यूजीलैंड के बल्लेबाज स्पिन को अच्छा नहीं खेल पाते, इसलिए दो स्पिनर्स को खिलाना चाहिए। साथ ही दोनों स्पिनर्स अच्छी बल्लेबाजी भी कर सकते हैं। वहीं अगर तेज गेंदबाजों को मदद ना मिले तो स्पिनर रन रोककर विकेट दिला सकते हैं। ऐसे में WTC FINAL में TEAM INDIA का टीम कॉम्बिनेशन क्या होता है, ये देखना बेहद दिलचस्प होगा।